Hello guys, welcome to our vlog Meenu 21 और I hope आप लोग अच्छे होंगे। और ये देखिए, जैसा कि मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ, पूरे घर में कपड़े ही कपड़े फैले हुए हैं गाइस। ये देखिए, यहाँ चेयर पे उस बेडरूम में भी मैं हैंगर में कुछ लंबे कपड़े जो मेरे थे वो मैं फैला के रखी हूँ, क्योंकि हमारे यहाँ ना तीन दिन से लगातार बारिश हो रही है। आज तीसरा चौथा दिन है। और ये देखिए, यहाँ पे भी कुछ कपड़े सूख रहे हैं, जो छोटे कपड़े हैं वो यहाँ मैं डाली हुई हूँ। और बाकी मतलब पूरे घर में कपड़े ही कपड़े हैं और बारिश ना एक सेकंड के लिए भी रुकी नहीं है, तो उसकी वजह से भी काम बढ़ गया है गाइस। और बारिश की वजह से आज शीला भी नहीं आई हैं, एबसेंट कर दी हैं, तो मेरा काम शुरू हो गया है। देख रहे हैं पीछे भी कपड़े मेरे फैले हैं, तो फ़ैन में तो कुछ कपड़े सूख भी जाते हैं, लेकिन बाद में तो इतनी ठंड लग रही थी ना कि फ़ैन भी हम लोग बंद कर दिए थे। तो कपड़े जैसे तैसे, अब देखिए कल क्या होता है, कब सूखते हैं कपड़े। मैंने कपड़े भी काफ़ी धुल दिए थे। अब संडे को तो कपड़े हो ही जाते हैं और नहाने वाले भी रोज़ के कपड़े रहते ही हैं। तो ये सब अब मैं अपने काम में लग गई। और जब जैसे पता रहता है ना कि कोई हाउस हेल्प आपको नहीं मिलने वाला है, तो स्पीड भी बढ़ानी पड़ती है और थोड़ा सा मेंटल प्रेशर भी हो जाता है कि अरे अब सब कुछ अपने ही करना है। और संडे का दिन होता है कि बच्चे घर में रहते हैं ना तो काम बढ़ जाता है। जैसे बच्चे स्कूल चले जाते हैं ना तो मुझे लगता है कि जल्दी काम सब हो जाते हैं, लेकिन बच्चे घर में रहते हैं ना तो टाइम पे नाश्ता नहीं करेंगे, कुछ नहीं करते हैं ना, तो इससे काम भी बढ़ता जाता है उनके चक्कर में भी। तो ये पैंट वगैरह तो मैंने नहीं धुला था, तो ये एक एक दिन ही बच्चे पहने थे, तो इसको मैं डाल दी हूँ। और ये काफ़ी दिनों से ना कृष्णा की पैंट के नीचे की मोहड़ी निकली हुई थी, तो उसको मैं कर दे रही हूँ, क्योंकि ये चीज़ें ना भूल जाती हैं। जब यूनिफॉर्म पहनने लगता है तब याद आती है कि अरे ये तो वो निकली हुई है इसकी सिलाई। तो इसीलिए मैं जब याद आता है ना तभी कोशिश करती हूँ कि कर दूँ, नहीं तो फिर मैं भूल जाती हूँ बहुत जल्दी ये सब काम, और उसी टाइम होता है। और अब मैं आ गई अपने वही रोज़ाना के काम में। और ये सब प्लास्टिक में ना गाई सॉफ्ट टॉयज़ हैं इन लोगों के बचपन के, मैं अलमीरा में रखी थी, फिर मैं सोची इसको बेड में डाल देती हूँ, फालतू में जगह घेरे हुए हैं, वार्डरोब में कुछ और रखने के काम आएगा। और बेड में ऐसे सामान रखती हूँ ना जिनको मतलब छः महीने पे निकालना होता है, जैसे जो सीजनल चीज़ें होती हैं, ब्लैंकेट वगैरह, वुलेंस, ये सब, क्योंकि बेड रोज़ रोज़ खोलना गाइस मेरे बस का नहीं होता है। एक तो गद्दा इतना मोटा होता है, ऊपर से उठाने में ना मेरी कमर दुखने लगती है, इसलिए मैं दोनों ही दीवान में ऐसे ही सामान रखती हूँ जो सीजनल होते हैं, जो कभी कभार मतलब वंस इन अ ईयर निकालने होते हैं।
तो वही सामान बस मैं रखती हूँ। रोज़ वाली चीज़ें मैं इसमें नहीं रखती हूँ, बल्कि मुझे ना बक, जो ट्रंक होता है, बक्सा होता है, वो खोलना ज़्यादा आसान लगता है, लेकिन बेड खोलना मुझे बहुत ही मतलब हेक्टिक काम लगता है और मैं, मेरे अकेले के बस का नहीं होता है निकाल, खोलना। और ये देखिए गाइस मैं साफ़ सफ़ाई कर रही हूँ और जब खुद से आप करिए ना साफ़ सफ़ाई तो ज़्यादा सेटिस्फैक्शन मिलता है, लेकिन अब क्या करिए, काम की वजह से एक हेल्प तो लेनी ही पड़ती है। वैसे तो अपने से करिए वो काम में जो सुकून मिलता है और लगता है कि हाँ सफ़ाई जो होती है अच्छे से ना उसकी अलग ही सेटिस्फैक्शन सेटिस्फैक्शन होता है। तो ये जब मैं करती हूँ ना तो इतना मतलब सब चीज़ जब मैं सफाई करने लगती हूँ तो मेरी आदत है मैं एक किनारे से सब सलीके से करती हूँ कि कोई भी चीज़ छूटने ना पाए। जैसे झाड़ू भी लगाती हूँ तो साइड के झोल वगैरह सब साथ ही में निकालती रहती हूँ। लेकिन ऐसा हाउस हेल्प के संग नहीं है, वो लोग को इंस्ट्रक्ट करना पड़ता है रोज़ रोज़ टोकना वो मेरी हैबिट में नहीं है, क्योंकि मुझे लगता है जब मुझे टोका टाकी नहीं पसंद है तो हम दूसरों को क्यों टोकें। तो यहाँ पे गाइज़ मैं सबको नाश्ता वाश्ता करा के नहा धो के आ गई हूँ। अब मैं वही अपना रूटीन मतलब मॉइस्चराइज़र मैं ज़रूर लगाती हूँ और अब जा रही हूँ लंच की तैयारी करने के लिए। और आज तो सोची थी पूरे टाइम आंगन में बारिश ही हो रही है तो शेड वो तो लगा है, तो देखिए बर्तन कुछ कुछ थे मैं ज़रूरत के वो धुल ली हूँ और झाड़ू पोछा करने में इतना टाइम हो गया गाइस। तो वही अब मैं चल रही हूँ किचन की तरफ, आज झटपट ही कुछ बनाऊँगी गाइस। तो आज देखिए ये मैं बोड़ों की सब्ज़ी बना रही रही हूँ और चावल रोटी बना दूँगी, क्योंकि आसान सा दाल बनाइए ना तो फिर दो भुजिया चटनी सब बहुत ज़्यादा हो जाता है। और अब आज लग गई है मुझे थकान और आज मैं कुछ देर से उठी भी थी, इसीलिए थोड़ा काम भी डिले होता जा रहा है। और आज तो बिल्कुल भी मैं कपड़े नहीं धुलूँगी क्योंकि घर में खुद ही फैलाने की जगह नहीं है। और बहुत दिनों से गाइज़ मैं ना वो जो क्लॉथ ड्राइंग वो स्टैंड होता है ना वो लेने का सोच रही हूँ। आप लोग सजेस्ट करिएगा कि कैसे वाला लूँ। एक तो आता है वर्टिकल स्पेस वाला, एक हॉरिजॉन्टल वाला आता है, तो कौन सा ज़्यादा अच्छा होता है वो आप लोग मुझे सजेस्ट करिएगा, तो मैं वही लूँगी। और यहाँ मैं किचन में <laughs> मतलब जैसे कुछ भी करते रहिए ना, मेरी का आदत होती है कि मैं झटपट वहीं पे झटपट सब करती हूँ। कितने लोगों की आदत होती है बैठ के सब्जी काट वाट लिए फिर गए किचन में छौंक लगाने, लेकिन नहीं, मेरा सब कुछ काम ना गाइस खड़े खड़े ही होता है। और कोई भी हरी सब्जी की अगर आप ग्रेवी वाली सब्जी बना रहे हैं, चाहे बीन्स हो, बोड़ो हो, परवल हो, कोई भी, तो मैं उसको ना पहले भून लेती हूँ और फिर उसके बाद जो उसका कच्चापन निकल जाता है ना तब मैं आलू डालती हूँ, क्योंकि आलू तो बहुत जल्दी पक जाते हैं, तो इसीलिए फिर वो कच्चापन निकल जाता है तो सही लगता है टेस्ट में भी।
और अब गाइज़ मैं ना ये शाम के समय आ गई हूँ, मैं दोपहर में थोड़ी देर आराम करने लेट गई थी, तो अब मैं आ गई हूँ। आज मैं ना कितने दिनों से किचन के लिए ना पर्दा बनाने का सोच रही थी। ड्रिल तो मैं काफ़ी पहले ही करा ली थी और उसकी ना जो स्प्रिंग आती है वो भी मैं ख़रीद के लाई थी, लेकिन अब वही है ना गाइस, जब कोई चीज़ आप सोचिए ना तो सोचते ही रह जाइए। तो ये मेरी एक साड़ी थी, मैं ऑनलाइन मंगाई थी, लेकिन कभी-कभी ना क्या होता है ऑनलाइन चीज़ें ना ख़राब भी निकल जाती हैं। तो इसकी हाफ एंड हाफ वाली साड़ी थी, तो आधी साड़ी तो ब्लैक जो पोर्शन था वो तो काफ़ी अच्छा जॉर्जेट मटेरियल है, और ये ऐसी इस पर मतलब कढ़ाई थी, कढ़ाई क्या मशीन वर्क था कि वो पूरा उधड़ रहा सारा था, दूर से तो ये बहुत अच्छी लग रही है। तो मैं सोची ना कि ये हल्का सा ट्रांसपेरेंट जैसा है तो इसके मैं पर्दे सिल दे रही हूँ और देखने में भी सुंदर लगेगा। तो वही मैं आज लगी हुई हूँ। और ये सब करने में ना मुझे ग्यारह सवा ग्यारह हो गया था, तो भी मैं लगी हुई थी। वही है ना कि जब किसी चीज़ का जुनून सवार हो जाता है ना कि आज इसको कंप्लीट करना ही है, तो उसको करके ही दम लेते हैं। तो यही मैं आज कर रही हूँ। और जब करने के बाद जो सेटिस्फैक्शन देख के मिलता है ना, उसकी अलग ही बात होती है गाइस। और अच्छा लगता है खुद से मुझे घर सजाना, लेकिन अब क्या करें, टाइम की कमी और कभी-कभी क्या होता है आलस भी आ जाता है, इसलिए भी नहीं कर पाती हूँ। तो वही मैं लगी हूँ कि आज इसको करके ही दम लूँगी। और देखिएगा आफ्टर लुक कितना अच्छा, एकदम किचन का ना लुक ही गाइस बदल गया है इसके, मतलब बस एक पर्दे लगने की ही वजह से।
और गाइस अब मैं ना आ गई हूँ, ये रॉड जो उसके तार है ना, ये इजीली आपको हार्डवेयर शॉप पे मिल जाएंगी। उसको ना आप अपने लेंथ के अकॉर्डिंग कट सक कर सकते हैं। मेरा प्लायर का ना नोज़ प्लायर से ये बहुत अच्छे से कट जाता है। मेरा ये नॉर्मल वाला प्लायर था तो थोड़ी सी मशक्क़त लगी थी। और कई बार तो जैसे आप लेंथ बता दीजिए ना तो वो हार्डवेयर शॉप वाले ही काट के आपको दे देते हैं और उनमें फिट करने के लिए ना वो हुक्स अलग से दे देते हैं एक्स्ट्रा। तो आप अपने अकॉर्डिंग उसको कट कर लीजिए या कट करवा के लाइए तो वो ज़्यादा इजी हो जाएगा और लगा दीजिए। मेरी थोड़ी मशक्क़त हो गई इन तारों को काटने में भी, क्योंकि नोज़ प्लायर था नहीं और प्लायर से बहुत हार्ड थे, कट नहीं रहे थे मुझसे, तो वही सब किए। और मैंने ना कोई भी चीज़ जैसे गाइज आप बनाइए ना तो लेंथ लेके बनाइए, तो जैसे मेजर उसका लेके जब बनाते हैं ना तो वो अप्रोप्रिएट बनती है। तो ये देखिए बन गया था और इतना अच्छा लग रहा था, थोड़ी तो मेहनत लगी गाइज। मैं इसको बनाने में ना शाम से ही लगी थी और अभी रात के ना साढ़े ग्यारह बज रहे हैं गाइज, तब साढ़े ग्यारह बजे तक मेरा पूरा काम हो गया था गाइस। और ये देखिए एक तरफ का हो गया और दूसरी तरफ का भी मैं फिर सोची ना सबको खाना वाना देने के बाद मैं सोची इस साइड का भी कर लेते हैं, क्योंकि फिर एक साइड का करेंगे एक साइड का नहीं, फिर उसमें टाइम लगेगा। तो मैं बोली जब आज मूड बना है ना तो इसको कर ही के ही दम लेते हैं।
तो गाइज़ इस तरह से ये मेरा बन के तैयार हो गया और बनने के बाद इतना अच्छा लुक आ रहा था ना, बिल्कुल किचन का ना लुक ही बदल गया था। तो गाइज़ अगर आपका भी नॉन modular किचन है ना तो इस तरह से आप अपने मनपसंद किसी भी कपड़े से, मतलब साड़ी का, दुपट्टे का, या बाहर से आप खरीद के भी ला के और बना सकते हैं। कवर हो जाने से ना एक अच्छा सा फिनिश्ड लुक आता है। तो बहुत ही प्यारा, मुझे तो बहुत सेटिस्फाइंग लगा था। और मैं किचन का मेकओवर भी गाइस जल्दी ही लेके आऊँगी, कुछ रैक्स और कुछ इसेंशियल्स मुझे ख़रीदने हैं। तो ये है मेरा फाइनल लुक। आप लोग भी बताइएगा गाइस आप लोग को कैसा लगा। और इसी के संग व्लॉग को एंड करते हैं। I hope आप लोग को अच्छा लगा होगा। और वीडियो अगर अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो please subscribe to my channel and thank you for watching. Bye.